तो पेपर नहीं निकलेगा आपसे, पास होइएगा नहीं आप, आप परीक्षा दीजिएगा नहीं, पढ़िएगा नहीं, करिएगा चोरी के भरोसे और कहिएगा कोची की सरकारें गलत है।
आपके चैनल के माध्यम से हम लोग कई जगह पे देखे हैं कि शिक्षा का क्या स्तर गिरा हुआ है।
मैं ये शत प्रतिशत कहता हूँ कि ये दबाव में ऐसा कदम माननीय मुख्यमंत्री जी अपने कुर्सी बचाने के लिए किए हैं।
बड़का झूठा पार्टी जो भाजपा है उनको सब लोगों ने जान गया है और पहचान गया कि कर क्या रहे हैं। अपने तो कहते कि दो करोड़ का रोजगार देंगे।
अभी हैं स्टूडेंट, ये हैं छात्र, लेकिन ये देखिए एक दल का समर्थन कर रहे हैं। इसमें रुक जाइए एक एक मिनट, इन दल का समर्थन कर रहे हैं।
कर रहे हैं। हालांकि सब यहाँ युवा नेता हैं, छात्र से जुड़े हुए हैं, छात्र को मुद्दा को रखना चाहिए, पार्टी बेस पे बात नहीं रखना चाहिए कि हम अपने पार्टी को साख को बचाने के लिए बात बोल रहे हैं। स्पष्ट आप नियमावली पढ़ने की जरूरत है।
रंजीत जी बता रहे हैं कि कुछ शिक्षक परीक्षा देंगे तो उनको डर है कि हम फेल हो जाएंगे, तो वैसे वैसे शिक्षक को नेताजी बहाल काहे करवा दिया पूर्व में?
जो डर रहे हैं उनकी नियत में इसीलिए डर है कि हम उसी उस एग्जाम में पास नहीं होंगे।
आला पर जाने की बात आए और कहा जाए कि ये शादी पाँच दिन के बाद किया जाए, संभव है? यही चीज़ आपको पहले कर देना चाहिए था।
परीक्षा दे ही पड़तो तब आइए तोरा शिक्षक बनबेबो, ना देबा तो बैठल रहा। आप लोग तीन चार वर्षों से सीटेट बीटेट अभ्यर्थी मास्टर बनने के लिए इंतजार कर रहे थे कि वही दस तारीख को शिक्षा मंत्री और कैबिनेट का फैसला आया और उसमें बताया गया कि जो भी शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनको एक विशेष परीक्षा देना होगा तभी वो मास्टर बन सकेंगे। इसके साथ साथ जो पहले के नियोजित शिक्षक थे उनको राज्यकर्मी का दर्जा प्राप्त करने के लिए उनको भी अध्यादेश में बताया गया कि वो भी परीक्षा देंगे तभी उनको राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा। अब इसके बाद से जितने भी अभ्यर्थी हैं वो सड़क पे हैं और जो भी शिक्षक हैं पहले के नियोजित शिक्षक हों या फिर क्या बोलते हैं कि जो भी विद्यालय में भी पढ़ा रहे हैं, प्राइमरी विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, मध्य विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, वो सब सड़क पर उतर करके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और यहाँ तक कि शिक्षा मंत्री का पुतला दहन कर रहे हैं। और पुतला दहन वो किस लिए कर रहे हैं वो हम आपको पहले के वीडियो में भी बताए थे, क्योंकि उनका मांग है कि हम परीक्षा नहीं देंगे और हमको राजकर्मी का दर्जा भी दिया जाए। बिहार का एजुकेशन क्या बोलते हैं कि क्वालिटी कितना बढ़िया है वो आपसे छुपा हुआ नहीं है। Nalanda dastak अगर देखते होंगे तो इस टॉपिक पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ क्या बोलते हैं कि कुछ युवा लीडर हैं, हम उनसे वार्तालाप करेंगे कि आखिरकार इसका लोग विरोध क्यों कर रहे हैं और कुछ लोग हैं जो इसका समर्थन क्यों कर रहे हैं और कुछ लोग ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि हाँ हम परीक्षा देंगे, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले अपना परिचय दीजिएगा भैया।
मेरा नाम अजय कुमार हुआ, मैं दो हज़ार उन्नीस ईस्वी में ही सीटेट और स्टेट पास किया।
मतलब कि ये शिक्षक अभ्यर्थी हैं। अपना परिचय दीजिएगा भाई।
रंजीत कुमार यादव, प्रखंड अध्यक्ष, युवा राजद इस्लामपुर।
अपना दीजिएगा भैया।
सौरभ मणि, युवा नेता, राष्ट्रीय जनता दल।
आप?
मोहित पांडे, जनता दल यू, इस्लामपुर प्रखंड।
प्रखंड में एक नेता हैं। आपका क्या परिचय हुआ?
रंजीत कुमार, भारतीय जनता पार्टी, इस्लामपुर नालंदा।
अच्छा, बीजेपी के कार्यकर्ता हैं आप?
जी, हम कुणाल पासवान में प्रखंड युवा अध्यक्ष, लोक जनशक्ति पार्टी are.
चिराग पासवान, चिराग पासवान जी के पार्टी से वो हैं, अपना अपना पक्ष रखेंगे और विस्तार से वार्तालाप करेंगे कि आखिरकार कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं, कुछ लोग इसका समर्थन कर रहे हैं।
यानी चिराग।
और शिक्षा मंत्री जो है चंद्रशेखर प्रसाद, वो साफ शब्दों में बता चुके हैं कि परीक्षा दे ही पड़तो तब आइए तोरा शिक्षक बनबेबो, ना देबा तो बैठल रहा। आप लोग विरोध काहे कर रहे हैं, सबसे पहले तो यही सवाल हो।
देखिए, विरोध इस नियमावली की नहीं हो रही है, थोड़ा समझने की ज़रूरत है। ये विरोध सरकार की नीति की हो रही है। ये नई शिक्षक भर्ती नियमावली जो 2023 आई है, अब आप ही से पूछते हैं, यहाँ जो लोग बैठे हुए हैं, जितना युवा नेता हैं, पार्टी से अलग हट करके युवा के लिए बात कीजिए। अगर किसी दुल्हा का शादी हो और बारात निकल गया हो और ससुराल भी पहुंच गया हो और जयमाला पर जाने की बात आए और कहा जाए कि ये शादी पाँच दिन के बाद किया जाए, संभव है? यही चीज़ आपको पहले कर देना चाहिए था। उसके बाद नई शिक्षा नियमावली जो 2023 आई, अचानक पहले से बोल रही थी सरकार कि सातवें चरण का बहाली आएगी, सातवें चरण का बहाली आएगी, लेकिन
तो 2019 से लगातार सर्कुलर जारी हो रहा
से लगातार, लेकिन अभी तक की अचानक जो नई शिक्षक नियमावली 2023 ला दी गई, यह भी आधा अधूरा लाया गया। इसमें सबसे बड़ी त्रुटि जो है, जो समझने की ज़रूरत है, शायद आप भी इससे अभी वाकिफ नहीं हुए हैं। सबसे बड़ी त्रुटि है कि नियोजित शिक्षक कोई भी इसमें शामिल कर लिया गया है। अब बताइए कि चार लाख नियोजित शिक्षक हैं, ठीक है, चार लाख नियोजित शिक्षक है, पहले बहाली जैसे तैसे भी किया गया है, ठेपा मार को भी बहाल कर लिया गया है, इस बात का हम समर्थन करते हैं। लेकिन मिनिमम चार लाख शिक्षक में कम से कम तो पचास हजार ऐसे शिक्षक भी हैं जो टैलेंटेड शिक्षक हैं, वो सरकारी स्कूल का कायाकल्प को बदले हैं। छठे चरण में बहुत से जो नियुक्त हुए हैं अड़तालीस हजार शिक्षक, वो सभी सरकारी स्कूल को कायाकल्प को बदल बदल चुके हैं। आपको पास हम दस गो स्कूल का नाम ऐसा ऐसा बता देंगे ही नालंदा जिला में कि वो ज्वाइन करके छठे चरण में अपने मेरिट के बल पर कायाकल्प को स्कूल को बदल चुके हैं। अब मान के चलिए चार लाख नियोजित शिक्षक में पचास हजार शिक्षक के पास टैलेंट है, वो शिक्षक आएंगे इसमें बीपीएससी से जो सरकार कह रही है एग्जाम लेने के लिए उसमें आएंगे, आयोग परीक्षा जो लेगी, तो उस पचास हजार शिक्षक में अगर बीस हजार शिक्षक भी पास कर जाते हैं तो बीस हजार शिक्षक, बीस हजार सीट पर वो ज्वाइन कर लेंगे, तो बीस हजार सीट वो नुकसान किसका हुआ?
है, आयोग परीक्षा लेगा,
हम सभी बेरोजगारों का ही ना नुकसान हुआ। मान के
उनसे ज़्यादा टैलेंटेड है तो आप निकालिए।
चलिए ठीक है, हम लोग भी निकालेंगे, सब निकालेंगे, लेकिन फिर भी वो अगर इस सीट पर आ रहे हैं और बीस हजार सीट को खा जा रहे हैं, तो सीट तो सरकार सीट को सृजन कहाँ की, वो तो रोजगार को रोजगार दे रही है। और जो पंद्रह साल से या पंद्रह साल से या दस साल से जो नियोजित शिक्षक है, आप दस साल के बाद अगर कहिए कि फिर से आप एग्जाम दीजिए, दस नियम बीच बीच में बदल
तो ऐसा नहीं ना कि एक के बार एग्जाम देना, तीन तीन बार एग्जाम देने का आप लोग को प्रपोजल मिल रहा है।
नहीं, तीन बार नहीं, मैक्सिमम तीन टाइम मिल रहा है, और वो भी क्लियर नहीं किया गया है कि वो नियोजित शिक्षक के लिए है कि नियमित स्टूडेंट के लिए है, स्पष्ट नियमावली में नहीं किया गया है। वो सिर्फ बोला गया है कि मैक्सिमम तीन बार आप एग्जाम दे सकते हैं। एग्जाम से हम लोग नहीं डर रहे हैं, डर बात इस बात का है कि सरकार का नियत इतना गंदा है। करीब छः महीना पहले बीपीएससी के ही माध्यम से प्रधानाध्यापक की बहाली निकाली गई थी, उसमें 6000 कुछ सीटों के लिए विज्ञापन था, पास हुए कितना स्टूडेंट? शायद 421 स्टूडेंट, मात्र 421 स्टूडेंट। अब ये बताइए कि हमारे बिहार में जब आईएएस और आईपीएस यूपीएससी का जब एग्जाम होता है तो पूरे इंडिया में जितना रिजल्ट होता है उसका 30 प्रतिशत, प्रतिशत स्टूडेंट पूरे बिहार से रहता है, और ये प्रधानाध्यापक की बहाली में मात्र 421 स्टूडेंट पास होंगे। ये गलत है। सरकार की नीयत ऐसा है कि ऐसा पैटर्न ला देता है वहाँ पे, स्पष्ट नहीं करते कि आपका सिलेबस क्या होगा क्या नहीं होगा, कि अधिक से अधिक छात्रों को फेल कैसे किया जाए।
अच्छा चलिए ठीक है, आपसे पुनः हम आएंगे। और रंजीत जी बता रहे हैं कि सरकार का नियत भी खराब है, सरकार मतलब कि नहीं चाहती है कि हम लोग को रोजगार मिले बिहार में।
सबसे पहले मैं आपको बहुत आपके चैनल को धन्यवाद देता हूं और आपके दर्शकों को भी धन्यवाद देना चाहता हूं। और हमारे एक दोस्त और छात्र हैं जो बता रहे हैं कि सरकार का जो नियम है, नियत है, दोनों खराब है। लेकिन हम कहना चाहते हैं कि इन्हीं का अगर भाई बेटा अगर सरकारी स्कूल में पढ़ना, पढ़ने के लिए जाता है, अगर उस स्कूल में पढ़ाई नहीं होता है और उस स्कूल का बच्चा जो भ-, उसका भविष्य को बर्बाद किया जाता है, अगर उसमें कुछ बदलाव आता है नियम में जिससे बच्चों में भविष्य में उसका पढ़ाई लिखाई में अच्छा हो, बिहार का नाम रोशन करे, देश का नाम रोशन करे, अपने माता पिता का नाम रोशन करे, इससे दिक्कत क्या है? और सबसे बड़ी बात इन्होंने कहा कि सरकार है जो कि गलत कर रही है छात्रों के साथ। छात्रों के साथ अगर गलत करती तो इन लोगों को तो सबसे बढ़िया एक मौका दे रही है सरकार की, जो सरकारी कर्मचारी का जो दर्जा होता है वो दर्जा मिलेगा। और इसमें हड़बड़-, हड़बड़ाने की क्या बात है? आप ही का जो पढ़ाते हैं, आप जो स्कूल में जाते हैं पढ़ाने के लिए, उसी सब्जेक्ट से तो सब लिया जाएगा, कोई पूछा जाएगा।
वो बार बार बोल रहे हैं शिक्षा मंत्री,
हाँ, बार बार बोला जा रहा है, लेकिन इन लोग वो इन लोगों को पता है, जितने भी हम कुछ सारे टीचर को नहीं बोलते हैं, लेकिन लगभग जो डर रहे हैं उनकी नियत में इसीलिए डर है कि हम उसी, उस एग्जाम में पास नहीं होंगे।
तब फिर वैसन शिक्षक के बहाल काहे करवा दिया नेताजी? हाँ सौरभ जी बोलेंगे।
हम्म, अमित जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद, और ये जो शिक्षा नीति पे आप डिबेट रखे हैं इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए हम बोलना चाहते हैं कि
ये सब साथी रंजीत जी बता रहे हैं कि कुछ शिक्षक परीक्षा देंगे तो उनको डर है कि हम फेल हो जाएंगे, तो वैसे वैसे शिक्षक को नेताजी बहाल काहे करवा दिया पूर्व में?
पूर्व में बहाल करवा दिए, उस समय सरकार किसकी थी जो आपको पूर्ण रूप से जानकारी है, और जो काम हमारे नेता लालू प्रसाद यादव जो चौरानवे में काम करने का किए थे, चौरानवे में पच्चीस हज़ार शिक्षक का बहाली निकला था और उस समय भी राजकर्मी का दर्जा था। वही काम जो है जैसे ही हम लोग महागठबंधन सरकार में नीतीश जी और ते-, तेजस्वी जी का बिहार के यशस्वी उप मुख्यमंत्री हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद जी और शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर जी मिल करके और ये सब बहुत मेहनत करके जो है ये फिर से जैसे कि आपके चैनल के माध्यम से हम लोग कई जगह पे देखे हैं कि शिक्षा का क्या स्तर गिरा हुआ है। आप खुद अपने डिबेट में दिखा रहे हैं कि शिक्षा का क्या स्तर गिरा हुआ है। आप कई वीडियो में आपका देखा गया है कि जो है टीचर जो है आराम से झुक रहे हैं और बच्चे जो है वो भी झुक रहे हैं, अपना सब खेल रहा है, कोई पढ़ाई तो हो नहीं रहा है। अब ऐसा भी वीडियो में कहीं देखा है जो बिहार के मुख्यमंत्री भी नहीं पता है, राज्यपाल भी पता नहीं है। ये आपके चैनल के माध्यम से हम लोग ने देखा है। हम लोग ने ये भी देखा है कि जैसे ही आप जाते हैं तो बोलने भी नहीं देता है। तो हमरे कहने, हम हम लोग का कहने का मतलब है कि अगर आप सीटीटी पास किए हैं तो बढ़िया बात है। जैसे कि इन, इन्होंने कहा कि टैलेंटेड लोग ही हैं और वो शिक्षा पे करेंगे, तो खुशी की बात है कि टैलेंटेड है तो अच्छी बात है कि जो टैलेंटेड है उसमें सेलेक्ट होइए, बीपीएससी करके राजकर्मी कीजिए और बेहतर होगा। और बेहतर शिक्षक रहेंगे तो बेहतर बच्चों का भविष्य होगा। इसे शिक्षित है शिक्षक रहेंगे और शिक्षित सभी बच्चों का भविष्य उज्जवल रहेगा।
अच्छा देखिए, इनका कहना है कि लोग शिक्षित होंगे, गरीब के बच्चे को एजुकेशन मिलेगी, जो नीचे तबके के लोग हैं उनको एजुकेशन मिलेगी, तो इस नियमावली का विरोध क्यों?
अभी इन्होंने कहा, क्या नाम हुआ आपका सर?
सौरभ।
सौरभ जी। अभी इन्होंने कहा कि बहुत से शिक्षक ऐसे भी हैं, नियोजित शिक्षक, जिन्हें राज्यपाल पता नहीं है। अब इन्हीं के बातों को मैं कह रहा हूं कि ठीक है, वो आप वैसे से ये नियमावली ऐसा लाए कि आप नियोजित शिक्षक को इसमें पहले तो बेरोजगारों के सीट को खाने के लिए नियोजित शिक्षक को ला दिए, और वह फेल होंगे तब वह शिक्षक भी बने रहेंगे। तो क्या आप उसी शिक्षक को जिसको राज्यपाल नहीं पता है, आप उसी को शिक्षक किस हद से, क्या आपकी बदनामी नहीं है, किस हद से
तो उसी बदनामी के लिए तो धूल रही है सरकार,
धूल कहाँ रही है? उसको तो कह रही है कि रखेंगे, फेल होने के बाद हाँ नियोजित रहेंगे।
वो नियोजित रहेंगे,
तो ठीक है, अगर अगर ये नियम ये ये नियम ला रहे ला रही है सरकार, तो नियोजित शिक्षक को अगर परीक्षा लेना है तो उसको सिर्फ उसी पद के लिए लिया जाए, न कि फ्रेश बहाली के लिए। अगर वो पास होता है तो उसको राज्यकर्मी का दर्जा दीजिए, नहीं तब आप नहीं समझ, अभी भी आप भी नहीं समझें, ये हम लोग को फ्रेश सीट पर ला रही है।
तो वही तो सरकार भी बोल रही है।
अगर अस्सी हजार सीट का वैकेंसी अभी आएगी तो अस्सी हजार सीट पर नियोजित शिक्षक को ला रही है। यानी सरकार यहाँ डबल फायदा में कि अगर वो पास होता है तो इस पर ज्वाइनिंग करेगा, वो सीट वैकेंट हो जाएगा जो कि सरकार के खाते में चला जाएगा आगे फिर से बहाली करने के लिए। तो नया पद सृजन कहाँ कर रही है?
नया पद सृजन नहीं कर रहे हैं मोहित जी, आप जेडीयू से पक्ष रख रहे हैं।
नया पद सृजन कर रही है, इसमें सब छात्रों को समझना होगा। देखिए यहाँ पे जो सरकार राज्य कर्मी का जो दर्जा दे रहे हैं ऐसे ही नहीं देंगे, वो बेतमान करने की बात कहे हैं, ठीक है। जो नियोजित शिक्षक हैं उनको बेतमान करेंगे ये, ठीक है। तो बेतमान करने के लिए आपके पास उसका कैपेसिटी भी तो होना चाहिए ना, आपको लेने के लिए उसका क्षमता होना चाहिए, और आपके अंदर एलिजिबिलिटी है नहीं। आप कहते हैं कि हम बी एड करके आते हैं, डी एड करके आते हैं, ग्रेजुएशन कंप्लीट करके आते हैं, सीटेट क्वालिफाई होके आते हैं, स्टेट क्वालिफाई का होके आते हैं, तो फिर आप एक चीज़ के लिए डरते क्यों हैं? आप क्यों डर रहे हैं बीपीएससी से? जब आपके अंदर मेरिट है तो फिर क्या दिक्कत है आपको? आप और आप तो पढ़ा वही चीज़ रहे हैं, पढ़ा वही चीज़ रहे हैं, आप जो पढ़ा रहे हैं आपका तो परीक्षा उसी विषय का होगा।
नहीं, ये जो सीटेट अभ्यर्थी हैं उनका कहना है कि जो नियोजित शिक्षक है वो हम लोगों के सीट को खा जाएंगे।
नहीं, बिल्कुल गलत बात है, ऐसा नहीं है। वैकेंट सीट इनको पहले देखने के लिए कहिए, ठीक है ना, कौन सा सीट वैकेंट है और नहीं है। और नियोजित जो हैं, जो नियोजित हैं उनको पुनः जो है राज्य कर्मी का दर्जा प्राप्त करने के लिए इनको बीपीएससी देना होगा, ठीक है। और हम लोग जो नए अभ्यर्थी जो जाएंगे वहाँ पे वो बीपीएससी डायरेक्टली जाएंगे, डायरेक्ट राज्यकर्मी का दर्जा प्राप्त करेंगे और डायरेक्ट एकदम बेतमान होंगे वो।
जब सब जब सब कुछ क्लियर है तो फिर भी आप लोग हल्ला कर रहे हैं।
नियमावली में इस चीज़ का स्पष्ट तो शिक्षा मंत्री बोल दिया, स्पष्ट वहाँ पर नियमावली में स्पष्ट रूप से जिक्र है कि अगर इस माध्यम से अगर जो बहाली आएगी तो जिन्हें राज्य कर्मी बनना होगा तो नियोजित शिक्षक इसको फॉर्म को भर सकते हैं। अर्थात कहने का मतलब उस नियमावली में स्पष्ट नहीं किया हुआ है कि नियोजित शिक्षक अपने ही पद के लिए आएंगे। वो हम लोग को यही तो इस, इन लोग को इन लोग समझ नहीं पा रहे हैं या अपनी पार्टी को बचाने के लिए इस तरह का बात कर रहे हैं। हालांकि सब यहाँ युवा नेता हैं, छात्र से जुड़े हुए हैं, छात्र को मुद्दा को रखना चाहिए, पार्टी बेस पे बात नहीं रखना चाहिए कि हम अपने पार्टी को साख को बचाने के लिए बात बोल रहे हैं। स्पष्ट आप नियमावली पढ़ने की जरूरत है, आप खुद भी पढ़िए।
आप लोग नियमावली नहीं पढ़े हैं जी? नेताजी क्या बोल रहे हैं?
सब कोई नियमावली पढ़ा है और देखा भी है, टीवी में शिक्षा मंत्री के माध्यम से भी सबको पता है।
बाकायदे प्रेस कॉन्फ्रेंस किए थे,
हाँ, प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं, लेकिन जो हमारे जो टीचर संघ के जो लोग हैं और टीचर जो हैं, हाँ, ये ये इनके बारे में नहीं बोल रहे हैं, जो और संघ के लोग हैं उनके बारे में जो आंदोलन कर रहे हैं।
सीटेट अभ्यर्थी, नेताजी का पुतला जला दिए थे वहाँ।
हाँ, वो ठीक है, उनका संवैधानिक राइट है कि वो अपना विरोध कर सकते हैं, लेकिन हमारा जो जो भाई लोग बोल रहे हैं, हम यही कहना चाहते हैं कि जो सबसे बड़े पहले क्या है, देश है। देश के जो बच्चे हैं, नौजवान हैं, छात्र हैं, छात्राएं हैं, जब वो पढ़ेंगे नहीं तो देश बचेगा कहाँ से, वो देश हमारा बढ़ेगा कहाँ से। लेकिन अगर जो अतीत में अगर कुछ हुआ है तो ये तो एक सीढ़ी है सुधार करने का, जीवन एक जीवन जीने का जरिया है कि आज कुछ अगर ब-, कुछ अच्छा किए हैं तो कल कुछ और बेहतर करें, तो इसीलिए इसमें सुधार लाया गया है। इसमें बेचैन होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम छात्रों से अनुरो-, अनुरोध करते हैं कि वो अपना शांतिपूर्वक समझे इस बात को कि सरकार है जो उनके लिए ही की है कि जो भविष्य में बेहतर शिक्षा मिले, राज्य के जितने भी नौजवान हैं, छात्र हैं, उसको बेहतर शिक्षा प्राप्त हो।
अच्छा, बेहतर शिक्षा के लिए सरकार काम कर रही है, बीजेपी का पक्ष रख रहे हैं, तो बीजेपी के भी कुछ लीडर हैं नेताजी जी इसका इसका विरोध कर रहे हैं नया नियमावली का। काहे आप लोग विरोध कर रहे हैं? आप लोग नहीं चाहते कि हमारा बाल बच्चा पढ़े एकदम बढ़िया स्कूल में?
चाहते हैं तो। और देखिए, ये जो नया शिक्षक नियमावली बनी है उसका हम लोग विरोध नहीं करते हैं, बल्कि सरकार की इस क्षेत्र में जो है शिक्षा के क्षेत्र में ज्ञानेंद्रियां ही समाप्त हो चुकी है समझने के लिए। जितने बार ये सरकार पलटी मारे उतने बार शिक्षक नियमावली का बदलाव किए हैं। कभी शिक्षा मित्र के बहाल करने के लिए और नियमित करने के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा लेते हैं, कभी दक्षता परीक्षा लेते हैं, कभी शिक्षकों की बहाली करने के लिए नियोजित ढंग से कुछ कहे नियोजन इकाई का गठन करते हैं, और कभी बीपीएससी लाते हैं, बीपीएससी से एग्जाम लेकर के करना चाहते हैं।
तो इसमें दिक्कत क्या है?
हाँ, दिक्कत ये है कि यही सरकार नीतीश कुमार जी उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में जब शिक्षकों की बहाली हो रही थी बीपीएससी से, तो ये कह रहे थे कि हम परिवर्तन करेंगे, हमारी सरकार आएगी आएगी तो हम शिक्षक नियमावली में परिवर्तन करेंगे। तो यही परिवर्तन किया कि नियोजित तरीके से कर रहे थे। बोलने दीजिए, आप बोल रहे थे तो हम नहीं बोल रहे थे, हम बदलाव करेंगे। और कह रहे थे कि ये सरकार चले जाएगी, जंगल राज है। जब बीपीएससी से एग्जाम डायरेक्ट ले रहे थे तो वो उसको जंगल राज का उपमा दे रहे थे, यही नीतीश कुमार जी के लोग और प्रवक्ता प्रवक्ता लोग उस समय शायद ये समता पार्टी वगैरह में थे, उस समय की बात मैं बता रहा हूँ। तो उस समय ये कह रहे थे कि नियोजित तरीके से होना चाहिए, बीपीएससी से नहीं होना चाहिए, तो जंगल राज था। तो आज मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को कहता हूं कि पुनः उसी नियमावली को आप बहाल किए हैं, तो इसका मकसद या तो जंगलराज पार्ट टू का आपने आगमन किया करवाया है, या तो या आगमन करवाया है, या तो फिर आपने
अच्छा, बढ़िया शिक्षक के बहाली होती तो जंगल राज हो गया है।
महागठबंधन के किसी घटक दल के दबाव में ऐसा किया है, चाहे वो तेजस्वी प्रसाद जी हों या कांग्रेस या अखिलेश प्रसाद सिंह हों या माले के कोई कुछ नेता हों, उनके दबाव में किए होंगे। मैं ये शत प्रतिशत कहता हूं कि ये दबाव में ऐसा कदम माननीय मुख्यमंत्री जी अपने कुर्सी बचाने के लिए किए हैं और मैं इसका सख्त विरोध करूंगा।
देखिए ये जो है भाजपा वाले
और शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ मैं हर समय उनके क्रांति, जिस क्रांति नियोजित शिक्षक के भी मैं साथ खड़ा हूँ।
नियोजित शिक्षक के साथ भी खड़ी है, नियोजित शिक्षक के भी खास खड़ी है, वैसे शिक्षक के साथ खड़ा है जिनको कुछ नहीं आता है।
नहीं कुछ आता, सही बात है।
नहीं, नहीं आता उनके खिलाफ का, ये नहीं आता।
वही नियोजित मतलब सब,
नियोजित शिक्षक को बहाल किसने किया था? अशिक्षित शिक्षक को बहाल किसने किया? ये आप महसूस कर रहे हैं कि मैंने अशिक्षित को बहाल किया है?
तो वही उसी के लिए तो ढूंढने के लिए नियम लाए हैं।
तो नहीं, ऐसा नहीं है, कुछ नहीं है। उन्होंने बोला है कि जो नियोजित शिक्षक बच जाएंगे उनको भी रखेंगे, चुप रहिए, लेकिन उसको राजकर्मी का दर्जा नहीं देंगे, उसको सिर्फ जैसे हैं जैसे ही रखेंगे, लेकिन उसको भी तो रखेगा। तो वही अशिक्षित व्यक्ति तो रहेंगे ना, जिसको आप अशिक्षित मान के आज कह रहे हैं कि हम शिक्षित को बहाल करेंगे, तो आपने 2011 में भी तो बहाल इसी तरह से कंपटीशन लेकर के करवाया था कि जो विशेष क्वालिफाइड होगा, स्पेशली जिसका नंबर हाईएस्ट क्वालिफाइड होगा उसको हम चुनेंगे, तो वहीं रहने देते, तो फिर नियोजित फिर क्यों किए थे आप? आप ये सरकार, नीतीश जी की सरकार अपने ही नियमावली को 2011 में बनाए थे और उसको ही पुनः समाप्त कर दिए। ये
अच्छा, ऐसे कहे आप लोग करते हैं, जब नीतीश कुमार के साथ रहते हैं तो उनका दलाली करते हैं, जब विपक्ष में चले जाते हैं तो उनका विरोध करने लगते हैं।
ऐसा कोई नहीं नियोजित तरीके से करे तो हम लोगों ने कभी इनका अथी किया था, तब किया था। नियो, नियोजित शिक्षक पर इन्होंने लाठी चलवाया था, उनके समर्थन में माननीय तेजस्वी प्रसाद जी आधा घंटा में पहुंच जाते थे। आज वो क्यों गूंगा और बहरा हो चुके हैं?
हाँ हाँ बताइए, क्या बोल रहे हैं?
देखिए सबसे बढ़िया जो आज भाजपा है, भाजपा का बिहार में कुछ चल नहीं रहा है, पूरे देश में भाजपा का नहीं चल रहा है, ठीक है ना। क्योंकि अभी सबसे ज्यादातर अगर देखा जाए तो जो बिहार है, बिहार को सबसे आगे बढ़ाने का काम माननीय नीतीश कुमार जी ने किया, जीरो टॉलरेंस से लेकर सब कुछ तक का, ठीक है। तो ये बिहार के जो काम जो नीतीश कुमार कर रहे हैं, ये भाजपा को हजम नहीं हो रहा, क्योंकि भाजपा डर चुका है इनसे और भाजपा अब कर
भाजपा कह रही है कि जीरो पर आउट कर देंगे सबके चौबीस।
क्या आउट करेंगे, क्योंकि अपने आउट हो चुके हैं। देखिए अगर क्या होता है चुनाव में, उनके सारे बड़का झूठा पार्टी जो भाजपा है उनको सब लोगों ने जान गया है और पहचान गया कि कर क्या रहे हैं। अपने तो कहते कि दो करोड़ का रोजगार देंगे हम भारतीयों को, कहाँ दिए रोजगार, कहाँ गया उनका रोजगार? आज हमारे बिहार में उठा के देखिए कि प्रत्येक गाँव कस्बे में जो लोग हैं ना उनको नौकरी दे रहे हैं हमारे सरकार। और ठीक है, रहा बात बीपीएससी का, तो पेट में दर्द उनको हो रहा है ना जिनके पास मेरिट नहीं है, जिनके पास मेरिट है ना वो चढ़ करके नौकरी लेंगे और नौकरी करेंगे। और ये बात बोलते हैं नियोजित शिक्षक का, नियोजित शिक्षक उनको पेट में दर्द हो रहा है ना सर, जो जिनके पास क्वालिटी नहीं है, ठीक है ना। इसके लिए आप सबसे बड़ा खुद आप सबूत हैं, क्योंकि आप जब फरवरी का स्पेलिंग पूछते हैं तो वहां पे गुरुजी को बी गायब हो जाता है फरवरी में, क्या समझाते हैं?
अच्छा, लोजपा के भी आप किस नज़र से देखते हैं भैया इस वाले नियम को?
ये जो नीतीश कुमार के नियत है ना, नीतीश जी के जो मुख्यमंत्री हैं, ये बिल्कुल गलत है।
अच्छा,
देखिए जिस तरीके से जैसे बिहार पुलिस के ले लीजिए एग्जाम है, उसमें तो पढ़ा लिखा के ज़्यादा आवश्यकता, उसमें गोली बंदूक की आवश्यकता था, उसमें दौड़ धूप की आवश्यकता था, उसमें ये परीक्षा कर दिए।
हाँ,
और जो टीचर वाला था इसमें सर्टिफिकेट दिखाओ नौकरी पाओ। तो पहले तो ये मतलब है कि शिक्षा को चौपट कर दिए, किसी को आप खिला दीजिए
अच्छा, गलती इंसान से होता है, मानते हैं इस बात को?
तो आप राज चला रहे हैं, गलती ऐसा नहीं कीजिए कि सारे गरीब गुरुआ जो स्कूल में पढ़ता है सरकारी स्कूल में, उसका बाल बच्चा को क्या होगा भविष्य।
पहले मेरा सवाल का जवाब।
तो जब
तो उसी बचवा को पढ़ाने के लिए ना ऐसा नियम लाए हैं।
कमजोर विद्यार्थी का पास करवा दिए और टीचर बनवा दिए तो वो कितना पढ़ावेगा। और उसके बाद फिर नया नियम लागू करते हैं तो एक मियान में दो तरह के तलवार रहेगा, एगो नियोजक रहेगा, एगो पूरा मान वेतन वाला रहेगा, तो दोनों में भेदभाव होते रहती है स्कूल में, सुनने को मिलता है। तो नीतीश कुमार जब भी नियम लागू करते हैं तो इनको खतरा समझ में आता है कि इतना रोजगार कहाँ से देंगे, तो ऐसा नियम लाते हैं कि ताकि कोर्ट में चला जाए केस, और जब कोर्ट में चला जाएगा तो फिर अपना टलते रहेगा, जब तक चुनाव आ जाएगा हम तो कहेंगे कि बहाली निकाल दिए, कोर्ट में चला गया तो हम क्या करें, इनका तो यही जवाब रहता है।
अच्छा, मतलब कि ये भी विरोध है कर रहे हैं, चिराग पासवान का भी पार्टी विरोध कर रहे हैं, बीजेपी के नेता का कहना है कि सरकार जंगलराज पार्ट टू लाना चाहती
देखिए, इन लोग का बीजेपी के पास अब कुछ बचा नहीं है। अभी अमित जी हमारे साथी सही बोल रहे थे कि बिहार में चालीस सीट है। अभी हाल ही फिलहाल में नवादा में माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी आए थे, तो उन्होंने कहा कि हम पूरे चालीस के चालीस सीट है जो कि जीतने का काम करें, वो जैसे भी हो। लेकिन यहाँ ये बिहार है, ये लोकतंत्र की धरती है। हमारे बापू जब देश की आज़ादी के लिए लड़ रहे थे तो जब यहाँ चंपारण में आए थे तो उनको महात्मा बनाकर है जो कि यहाँ से भेजा गया था। तो ये बिहार है, बिहार में अच्छे अच्छे लोगों को सीधा किया जाता है, ये उड़ती चिड़िया को हल्दी लगाता है यहाँ, समझे ना। तो अमित शाह को पता नहीं है कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी के सामने इनको कुछ चलने वाला नहीं है। इनको जो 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 मीडिया लोग हैं, आपके आपके बारे में नहीं बोल रहे हैं, जो बड़े बड़े जो चैनल पे जो बैठ के जो दिन रात डिबेट करते हैं, हाँ एसी कमरा में, आप तो बेचारे आप तो धूप में जाके पर ज़मीन पे काम करते हैं, लेकिन जो एसी कमरा में बैठकर उनका जो सर्वे करते हैं बैठ के कि चालीस सीट में उनको है जो कि चार सीट नज़र आ रहा है, कोई चार सीट दिखा रहा है, कोई बीस सीट दिखा रहा है, कोई जीरो सीट दिखा रहा है।
है इसी कमरा में।
नहीं नहीं, मुद्दे से नहीं भटक रहे हैं, उनको बता रहे हैं, हम बता रहे हैं, हम भटक नहीं रहे हैं। लेकिन जो इसी सब इसी से हड़बड़ाहट के कारण ये सब मुद्दा उठाया जा रहा है बीच बीच में,
अच्छा आ, हाँ।
लेकिन इन सबसे कुछ होना जाना नहीं है। मैं बार बार विद्यार्थी से और जितने भी सीटेड और स्टेट पास जो स्टूडेंट है, हम उनसे बार बार निवेदन करते हैं कि ये बिहार के भविष्य के लिए किया गया है और इसमें हड़बड़ाने की नहीं है। और सीधा सी बात है, ये आपका जो विषय है, आप जो पढ़ाते हैं, कोई भी एक छोटा सा बिजनेस में आप जो आप पत्रकार करते हैं तो आप भी रात में है जो सोचते हैं कि हमको कहीं जाना है, कहीं अगले अगले दूसरे स्थान पे जाना है, तो हम उस काम को पहले रोज रात में सोचते हैं, सोचते हैं कि नहीं सोचते हैं। लेकिन ठीक उसी प्रकार जब अब स्टूडेंट को हम पढ़ाएंगे, जिस सब्जेक्ट को हम पढ़ाएंगे, और ये सबसे ज़्यादा जो बिहार में, बिहार ही नहीं पूरे विश्व में, आप एक ऐसा शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है कि आप देश के ऊंचे पदों पर जा सकते हैं। और जो गरीब का, जो गरीब तबके के लोग हैं, जो दो रोटी का वक्त का खाना नहीं खाता है, उसका एक ही माध्यम है सरकारी स्कूल।
सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं हो रहा है,
हाँ बिल्कुल, इस बात का हम समर्थन करते हैं कि सर
समर्थन भी करते हैं, विरोध भी करते
विरोध सरकार के नियत का कर रहे हैं, सरकार के नियत का विरोध कर रहे हैं।
हैं।
ये बीपीएससी के माध्यम से एग्जाम लेने के लिए कह रही है,
बीपीएससी से एग्जाम लेने के लिए लिखित अभी नहीं बोले, आयोग परीक्षा लेंगे।
कोई भी आयोग ले। ये स्टेट दो हज़ार उन्नीस जो एग्जाम हुआ है, शायद उसके प्रश्न पत्र
अच्छा, आप लोग परीक्षा से डरते हैं सरकार के नियम,
नहीं, सरकार के नियत से डरते हैं। छह महीना पहले एक आयोग बीपीएससी के ही आयोग के माध्यम से प्रधानाध्यापक के बहाली लिए, आपको तो बता दिए, मात्र 421 स्टूडेंट पूरे बिहार से पास हुए। क्या हमारे बिहार की क्वालिटी इतना गिर गई है कि 421 स्टूडेंट पास होंगे? जब यूपीएससी के एग्जाम में पूरे देश में परचम लहरता है बिहार और यूपी का, पूरे रिजल्ट का 30 परसेंट सिर्फ बिहार से रहता है, और एक बीपीएससी का एग्जाम में 421 स्टूडेंट पास हो जाएंगे। आज तक कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं था, हर एग्जाम का कम से कम पाँच गुना रिजल्ट जारी होता है, लेकिन इस 6000 सीट में मात्र 421 रिजल्ट, और उसी को लेकर के डर है, और किसी प्रकार का डर नहीं है।
तो जो परीक्षा पास किया वो गुरुजी बने,
डर किसी हाँ, तो 421 स्टूडेंट, ये नियत ऐसा लाती है ना कि इसका प्रश्न पत्र ऐसा तैयार करो कि विद्यार्थी पास ही ना हो। 2019 स्टेट 2019 पात्रता परीक्षा हुआ था, अब तो उसको पात्रता परीक्षा ही कहेंगे, क्योंकि उस समय वो बोला था कि ये नियुक्ति का परीक्षा है। उसका प्रश्न पत्र का लेवल अगर शायद बीपीएससी के चेयरमैन देख लेंगे ना, तो कसम से कहते हैं उनके आंख से आंसू आ जाएगा। हकीकत आपको बता रहे हैं। हैं कोई यहाँ पे है मैथ के स्टूडेंट हैं? ये ये देखिए, ये मैथ के स्टूडेंट हैं। पूछिए किस तरह का लेवल था उसमें, आउट ऑफ सिलेबस था, मैटर कोर्ट में भी गया, बोला गया कि आईआईटी लेवल का एग्जाम है। कोर्ट डिसीजन दिया कि इस प्रश्न पत्र का नंबर सब विद्यार्थी को मिलना चाहिए, नहीं मिला नंबर, नंबर नहीं मिला।
नंबर नहीं मिला, ये भी युवा है। हाँ,
तो 2019 का जो परीक्षा का बात कर रहे हैं, सिलेबस का बात कर रहे हैं, शायद इनको पता होना चाहिए कि ये एस टी का परीक्षा देने गए थे, सेकेंडरी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट देने के लिए गए थे। तो इनका जो पहले जो था चीज़ कि सबसे पहले ये बीएड करके गए थे, और बीएड ये तब किए जब ये ग्रेजुएशन कंप्लीट किए, और सारा का सारा क्वेश्चन जो है मैथ का वो बी सी का था, समझे ना, बीएससी ग्रेजुएशन लेवल का मैथ का क्वेश्चन था, जहाँ पे ये आईआईटी का नाम दे रहे हैं। मैंने भी उस परीक्षा में बैठ करके इंग्लिश से पेपर दिया था, ठीक है ना। मैंने जब उसका क्वेश्चन को मिलाया तो सारे का सारा क्वेश्चन हमारा बीएससी इंग्लिश ऑनर्स का था। तो कहाँ पे क्या गलत है? जब आप बी जब आप स्टेट दे रहे हैं, बीएड करके जा रहे हैं, तो ग्रेजुएशन तक तो पढ़ ही के ना गए होंगे, तो दीजिए पेपर, तो क्या दिक्कत है? तो पेपर नहीं निकलेगा आपसे, पास होइएगा नहीं आप, आप परीक्षा दीजिएगा नहीं, पढ़िएगा नहीं, करिएगा चोरी के भरोसे और कहिएगा कोची की सरकारें गलत है, है ना। और चाहिए दस लाख रुपया लेकर के तुरंत दौड़ल चलिएगा कि यहाँ करने ज्वाइनिंग हो जाए, करने का हो जाए, जुगाड़ आप खोजिएगा, चोरी आप करिएगा और ब्लेम सरकार को दीजिएगा। अपना दोष कभी जो है इन लोगों ने दिया नहीं, ठीक है ना। छात्र नियमावली का जहाँ पे बात है, आप देख लीजिए जितने भी नियमावली में शिक्षक हैं, है ना, अगर नीतीश कुमार जी माननीय मुख्यमंत्री जी जो हमारे हैं वो फ्रेश काम कर रहे हैं, तो फिर इन लोगों को पेट में दर्द क्यों हो रहा है? दर्द
नीतीश कुमार जी फ्रेश काम कर रहे हैं तो शिक्षक अभ्यर्थी और नियोजित शिक्षकों के पेट में दर्द क्यों हो रहा है, सवाल यहाँ पे खड़ा हो रहा है। अब
जबकि सारे जितने भी जो आवाम हैं, जो बिहार के जितने भी जनता हैं, बहुत खुश है, क्योंकि गरीब के बच्चे जाते हैं स्कूल में पढ़ने। गवर्नमेंट स्कूल में जो है किसके बच्चे जाते हैं? गवर्नमेंट, गवर्नमेंट स्कूल में किसके बच्चे जाते हैं?
एक को गार्जियन नहीं विरोध कर रहा,
विरोध में सिर्फ इन्हीं लोगों के हैं, विपक्ष वाले।
क्या
विरोध में सिर्फ बड़का झूठा पार्टी जो है, जिसको आप बीजेपी शॉर्ट में बोलते हैं ना, ये बड़का झूठा पार्टी का बैनर लगेगा आप सब जगह, समझे, ये बीजेपी जिसको शॉर्ट में बोल रहे हैं। और ये कुछ नहीं है, ये जो फर्जी दिखावा जो कर रहे हैं ना, ये जो माहौल जो गंदा कर दी है और करवा रही है, है ना, ये सबसे बड़ा कारण है इन लोगों का। और बस क्या करना है, लोगों को डाइवर्ट करना है और किसी तरीके से अपना सत्ता को हासिल करना है, बस यही इन लोगों का।
मतलब आपको भी लगता है कि बिहार में सत्ता हासिल कर लेगी बीजेपी?
भी कुछ नहीं, कुछ नहीं, जीरो, जीरो पे आउट, जीरो पे, जीरो पे आउट होगी बीजेपी।
अमित जी, ये जो नियमावली बन, बनने का जो तरीका है, ये महागठबंधन के लोगों को अब एहसास हो चुका है कि इसी नियमावली बीपीएससी के ही जरिए जब लालू जी बहाल
अरे आप लोग बार बार बीपीएससी का है बोल रहे हैं,
सरकार चली गई थी और लगता है कि अभी अब नया बनाए हैं हम, नीतीश जी को लग रहा है कि अब जब हम नया बनाए हैं बीपीएससी का नियमावली तो मेरी भी सरकार चली जाएगी। इसी वजह से इन लोगों के पीछे घबराहट है और बीजेपी को झूठा पार्टी बना रहे हैं। याद कीजिए अमित जी, मैं दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस की बहाल का बात कर रहा हूँ चुनाव की। इन लोगों ने कहा रहा कि चालीस सीटों जीतेंगे। इनके ही महागठबंधन के युवराज, जब हमने यहाँ चालीस में उनचालीस सीटें जीता था तब महागठबंधन के युवराज समाप्त हो चुके थे, उनका लापता हो गया। तो माननीय जीतन राम मांझी जी ने और मीडिया के आप ही लोग उनको खोज रहे थे तेजस्वी प्रसाद यादव जी को कि वो है ही नहीं, एक महीना से लापता है, कहाँ चले गए। मैं उसी तरह का हवा इस बार फिर भी बिहार में लगा दूँ, एक सीट भी मैंने जो हारा था उसको भी मैं जीतने का काम करूंगा।
भाजपा जो है, अभी भाजपा जो दो करोड़ रोजगार की जो दो करोड़ रोजगार की जो भाजपा बात कर रही थी, अभी कोई भी भाजपा नहीं बोल रहा है कि हम दो करोड़ रोजगार का बात किए हैं। क्या समझे?
थोड़ा सा हम जो सुनिए रंजीत जी बोल रहे थे, अभी इनको ताज़ा ताज़ा हृदय परिवर्तन हुआ है, जो भाजपा में ज्वाइन किए हैं अभी, कुछ दिन पहले राजद में ही थे, अभी इनका हृदय परिवर्तन ताज़ा ताज़ा हुआ है, तो थोड़ा लगना चाहिए ना, जोश लगना चाहिए कि वहाँ तक पहुँचना चाहिए।
अच्छा, इसका निष्कर्ष क्या है, आप लोग का मांग क्या है भैया, जो बताइए।
देखिए, इसका निष्कर्ष है, अब ये बोल रहे थे कि हम लोग सत्ता के लोभी नहीं है, ये रंजीत जी अभी
साभे रंजीत है, उनका शायद मोहित नाम है,
हाँ, ये बोल सत्ता का लोभी नहीं है। अभी हम आपको बताते हैं कि पूरे इंडिया में अगर सबसे ज़्यादा किसी को सत्ता का लोभ है, हम नीतीश के कार्य को और नीतीश बाबू के कार्य को सराहना भी करते हैं कि बहुत से वो अच्छा अच्छा कार्य भी किए हैं, विरोध नहीं कर रहे हैं उनके साथ अभी। और हमें लगता है ना कि इसमें नीतीश का भी नहीं चल रहा होगा शायद, ये मेरा अनुभव है, ठीक है ना, क्योंकि तेजस्वी जी पूरे जब भर कह कहे थे कि जब हम सत्ता में आएंगे ना तो हम पहली कलम से दस लाख नौकरी देंगे, पहली कलम से। आज जब ये सत्ता में आ गए हैं तो तरह तरह का बहानेबाजी, तरह तरह का ऐसा रूल, क्या अब वो कहते हैं कि हम उप मुख्यमंत्री हैं, हमारा भी बात नहीं। अरे भाई, तो पूरे इंडिया का सबसे बड़ा सत्ता लोभी तो आप हैं। अरविंद केजरीवाल जब दिल्ली में प्रथम बार सत्ता में आए थे कांग्रेस के समर्थन से, कांग्रेस अपने दबाव में रखना चाह रहा था किनको, अरविंद केजरीवाल को। सत्ता को इस्तीफा दे दीजिए, दिए, मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिए थे। ठीक है, आपका बात नहीं चल रहा है, आप इस्तीफा दे दीजिए,
इस्तीफा दे दीजिए।
अभी अभी देखिए, अभी हैं स्टूडेंट, ये हैं छात्र, लेकिन ये देखिए एक दल का समर्थन कर रहे हैं। इसमें रुक जाइए एक एक मिनट, इन दल का समर्थन कर रहे हैं। अब देखिए ये बोले कि भाजपा है जो हमारे दल को बोले कि सत्ता लोभी है। अब सबसे बड़ा हम आपको उदाहरण देते हैं, दो हज़ार उन्नीस में आपको भी मालूम होगा जब माननीय प्रधानमंत्री दो हज़ार चौदह में उस समय चुनाव जीते थे लोकसभा पहला बार।
संक्षेप में बताइए।
हाँ, थोड़ा संजय बताते हैं, जम्मू कश्मीर में पीडीपी के साथ जो मुख्यमंत्री थे उस समय ममता मुफ्ती महबूबा मुफ्ती मोहम्मद जो थी, उनके साथ है जो सरकार बनाने का काम किए थे, पता है आपको। और बोल रहे हैं कि बीजेपी राजद है जो कि सत्ता की लोभी है, जो आगे चलकर बाद में पता चला कि वो सर है जो कि सरकार के देश के खिलाफ काम करती थी, लेकिन देश के खिलाफ जो काम कर रहा है उसके साथ हम मिलकर सरकार बना रहे हैं, वो ठीक है, लेकिन हम लोग जब दो समाजवादी नेता मिलकर आपस में इस बिहार को आगे बढ़ाने के लिए मिले हैं तो कुछ लोगों को पेट में दर्द हो रहा है।
अच्छा, अभ्यर्थियों को क्या कहना चाहेंगे, आखिरी सवाल होगा सुमन जी।
हम ये कहना चाहते हैं कि ये लोग जो बोल रहे हैं ये भी विद्यार्थी हैं और पॉलिटिकल बात बोल रहे हैं, सब ठीक है। इनको शिक्षक नहीं बनना है, इनको भी नेता बनना है, जिस तरह से ये वार्ता कर रहे हैं। हम लोग मेरे कहने का अनुसार है कि हम लोग शिक्षित शिक्षा शिक्षित शिक्षक बहाल करेंगे और शिक्षित बच्चों को हम लोग शिक्षित जब शिक्षक होंगे तो शिक्षित बच्चों होंगे, तो इसमें परेशानी की कोई बात ही नहीं है कि बीपीएससी करके आप राजकर्मी का आपको दर्जा मिल रहा है, आपकी आपकी वैल्यू बढ़ रही है, आपकी सैलरी बढ़ रही है। और ये लोग जो बोल रहे हैं कुछ दिन पहले ही राजद में थे, भाजपा में आए, हमारे कहने का मतलब है कि ये लोग नया नया है और ये इतिहास के बात कर रहे हैं कि भाजपा इतिहास में क्या थी, तो इतिहास से पहले ये हमारे ही घर में थे। तो हमारा ये कहने का मतलब है कि हम लोग हमेशा जो है सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ हैं और हम लोग जो है सरकार पूर्ण तरह से पूर्ण तरह से हम लोग महागठबंधन का सरकार सम्मेलन से चला रहे हैं।
अच्छा देखिए, अब सीटेट अभ्यर्थी से हम आखिरी सवाल लेते हैं, आप लोग चाहते क्या हैं, सरकार से मांगे क्या है?
देखिए, हम मांग ये करते हैं सभी लोगों से, इन लोग भी हैं अपने अपने ऊपरी नेता के पास, दल के पास पक्ष रखें और ऊपर तक ऊपर तक आप अपनी बातों को पहुंचाइए। इसमें कुछ संशोधन करना है, नियमावली में कुछ त्रुटियां हैं और भयंकर त्रुटियां हैं वो, कि सबसे पहले जो नियोजित शिक्षक को इसमें लाए हैं, अभ्यर्थी परीक्षा से नहीं डर रहा है। आप एक तो अचानक ला दिए नियम, तो सबसे पहले संशोधन क्या कीजिए कि इसमें जो नियोजित शिक्षक को ला रहे हैं फ्रेश बहाली में आयोग के माध्यम वाला में, इसमें हटा दीजिए, उसको लाइए लेकिन उसको अपने पद पर के लिए ही लाइए, इसमें नहीं लाइए। दूसरी बात है कि इसमें तीन बार मौका देने के लिए की बात कही गई है कि इसमें तीन मौका दिया जाएगा, इस तीन मौका को हटाइए क्योंकि ये, ये आपका बीपीएससी भी आठ मौका देती है, ठीक है ना, तो इस तीन मौका को हटाइए। और तीसरी बात जो है कि अगर आप हंड्रेड परसेंट बहाली के उद्देश्य से मतलब नियमावली बनाए हैं कि हमको बहाली करना है, नियत अगर साफ है आपका, तो अविलंब आप सिलेबस जारी कर दीजिए, सिलेबस लेवल में जारी कीजिए। ऐसा ना कि अब आपका नियत ही साफ नहीं होगा तब तो कुछ नहीं कर पाइएगा।
कुछ नहीं कर पाइएगा, नियत साफ नहीं होते। संक्षेप में होता है क्या एक लाइन?
देखिए, हम इतने बात बोलना चाहते हैं कि पहले की जो बहाली थी कुछ मुखिया लोग कर रहे थे, कुछ प्रमुख लोग कर रहे हैं, तो ये लोग को जो है आदत दी, आदत लगा, एक मिनट, आदत लगा हुआ है कि किसी तरह जो है एडजस्ट करके दे दा के घुस जाना है, समझे कि नहीं। अब एक ही बात है कि शिक्षक पढ़े रहेंगे तो बच्चा पढ़ेगा, पढ़ेगा बिहार तो बढ़ेगा बिहार।
देखिए, सबसे बड़ा चीज़ है कि जो सरकार जो लेके आई है नियमावली, ये बहुत ही अच्छा नियमावली है। इससे सारे जो अभिभावक हैं, जो दर्शक हैं, वो सब लोग बहुत खुश हैं।
बहुत खुश हैं, हाँ एक लाइन में बताइए।
हाँ, एक लाइन में अभी अभी सौरभ मणि जी बोले कि ले then लेन देन करके मतलब बहाल हो जाते हैं, तो इसका इससे स्पष्ट होता है कि इनकी सरकार में भ्रष्टाचार एकदम बिल्कुल है।
अच्छा, भ्रष्टाचार है, एक लाइन में बताइए।
देखिए नीतीश जी का जो ये नियम वाली है बिल्कुल सही, ऐसे बात नहीं, लेकिन फिर भी जिसका आ, आप लगा दिए हैं, कहा होता है कि शेर खून चूसता है, उसके बाद अगर पानी दीजिए मानेगा, तो पहले तो आप शिक्षक को बर्बाद कर दिए, तो आप फिर उसके बाद नया नियम लागू करते, तो ये चलते नीतीश कुमार की नियत ना ठीक है कि।
नियतें नहीं ठीक है। बाकी दर्शक क्या सोचते हैं इस मुद्दे पे, इस विषय पे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम ऐसे ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहना Nalanda Dastak. धन्यवाद।